नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चनल एसके लिएस एरवेदा में तोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको जनकारी देने वाला हूं कि हम आज की डेट में ऐसे फूट्स ऐसे भोजन का इस्तमाल कर रहे हैं जिससे कि हमको हमारे हेल्थ पर काफी आए दीन बहुत सारी ला इलाज बीमारिया भी हमको चार वोड से घहरे रह रही है ऐसे में हम क्या करें दोस्तों बहुत सारे भीवर्स का इकोशन भी था कि सार हम बहुत सारा चीज एनर्जेटिक चीज जो है या निट्रिसन जो है वह हम यूज करते हैं बट बॉड़ी मे कुछ असर ही नहीं करतया है हम फ्रूडों भी खाते हैं टाइम पे मिल्क भी लिते हैं बट हमारे बॉड़ी को कुछ भी लगता नहीं है तो ऐसा हम क्या चीज इस्तिमाल करें कि यह सारा चीज हमारे बॉड़डी को सही ठंक से मिले तो मैं आपको सब से पहले बता देता कि कुछ भी आप खाते हैं, कोई भी आप जिसे अल्मन्ट खा रहा हैं, नट्स खा रहा हैं, कुछ भी आप खा रहा हैं, फ्रूट्स यूज कर रहा हैं, मिल्क यूज कर रहा हैं, हर एनरजेटिक चीज यूज कर रहा हैं, और आपके बोडी को नहीं लग रहा है, इसके पीछ सबसे पहले हम को फोकस करना है कि बॉड़ी को सही धंग से क्लीन करें हम डाइजेशन सिस्टम को हम सही करें चूश दुरुस्त करें इसके लिए मैं दोस्तों चुकि आज का जो वीडियो है ये प्रमोशनल वीडियो है इसमें मैं दो अलग अलगता रहते प्रोड़क्स को ला जो इसतमाल है वो बॉड़ी को इंटर्नली क्लीन करने के लिए उज होता है इसके अलावव भूश के बहुत सारे फाइदे है बट आप इंटर्नली यदि क्लीन करना चाहते हो बॉड़ी को तो आप इम्म्नोडॉक्रस को सजेस्ट कर सकते हो इसके अलावव innovAll ups को इसी कमप कीज़रते हो पीते हो वो सहरा ऐसके हा आपके इस्ते जिट को आपके डाय समेश्च के द्वारा भी हो सकता है किने आपके रॉड़र 26 को भी सहिक करता है को इसके बाद आ रॉज कर रहे हो मिलक फिर रहे हो तो सही धंग से यदि आपके बॉड़ी को नहीं लग पचेगा सही धंग से तो आपके बॉड़ी को कोई भी फायदा नहीं होने वाले इसलिए सबसे पहले आपको फोकस करना चाहिए कि अपने पाचन तंत्र को काफी चुस्त दुरुस्त कर लें तभी आप कुछ भी खाईए यजियो